सब्सक्राइब करद आपको मामलों के साथ अपडेट करते जो मामले सामने निकल कराया है पूंछ से लिए और शानकारी निकल कर दिया गया वहीं आपको बदा दे आठ मामले पुंछ से भी सामने निकल कर है दो उधंपुर्च से और छे रामबन से यह जानकारी की हुमारे पास आ रही है पुष्टी हो जाएगी पर सूत्रों के हवाले से जानकारी निकल कर सामने आ रही है वो हम आपको यहां पर बता रहे हैं यहां पर डोडा से भी एक मामला सामने निकल कर आ यानि कि विश्णा से एक मामला, काला कोट से एक मामला, सुंदर्बनी से दो मामले इसमें का महिला भी है और एक शक्स भी है साती साथ पूंच से आठ मामलों की जानकारी हमारे पास आ रही है दो मामलों की जानकारी उधंपुर से आ रही है और छे मामलों की जानकारी रामबन से आ रही है तो लगातार जिस तरीके से संख्या बढ़ रही है जमू संभाग में भी लगातार मरीजों की संख्या में इदाफा होता जा रहा है ग्राफ जो है करुणा का जमू में भी बढ़ रहा है साथ-साथ कश्मीर घाटी में भी इसने रफतार पकड़ी हुई है लगातार संक्या में इजाफा यहां पर देखने को मिल रहा है जमू कश्मीर में तो देखे किस तरीके से यहां पर हमने जिकर किया कि जो नए मामले सामने निकल कर रहा है उसमें एक बिशना से है जिसमें 65 वर्षिये एक भुजूर्ग महिला है उसके बाद काला कोट से एक है जो भिंडी भजार से बापिस आया था इसकी ट्रैवल हिस्टी बताए जा रही है सुंदरबनी से एक महिला और एक शक्स है जिनकी भी ट्रैवल हिस्टी बताए जा रही है यहां पर इन्हें कॉरंटाइन सेंटर में रखा गया था उसके बाद इन्हें इलाज के लिए GMC भरती करा दिया गया है आठ मामले पुंच से, चार जम्मू से, दो मामले उधंपुर से, छे रामबन से और कश्मीर से जो जानकारी हमारे पास आरी, 22 की जानकारी हमारे पास आरी कश्मीर घाटी से, इस वक्त लगबग 5 बच कर 9 मिनट हो गया है, 22 मामलों की रूफ हमारे साथ जुचों के कश्मीर घाटी से, रूफ 22 की जानकारी हमारे पास आरी, इस 22 की पुष्टी हो चुकी है, किस हजबतार से, यह 22 मामले सामने निकल कर आया है, रूफ को लगता है हमारी आवाज पहुंचनी पाई टेक्निकल एरर है, यहाँ पर हम आप एक बार फिट से बता दे, 22 मामले कश्मीर से सामने निकल कर आ रहे हैं, वहीं साती सात, यहाँ पर अगर हम बात करें, जमुसंभा की तो, जमुसंभा के सुन्दर बनी से भी मामले सामने निकल कर आए हैं, दो उसके बाद बिष्णा से 1 मामला उसके बाद काला कोट से 1 मामला पूंच से 8 मामले दो मामले उधंपूर से 6 मामले रामबंध से और 1 मामला डोड़ा से जिसने चिंताईं कहीना कहीन बढ़ा दिये जो लगाता है लोग यह सोचे थे ये महामारी शिर्f शहर तकी सीमित है उनके लिए कही न कहीं अब चिन्ताइं भड़ गए हैं अब ये सोच न होगा, ये महांमारी कोई जगा, कोई समय, कोई वक्त नही देखती, कोई इलाका नहीं देखती चाहे वो शहर हो या चाहे वो गाउं हो इसने अपने जो प्रोकोफ है हर जगा ढाया हुए इसने अपना कोराम हर इलाके में मचाया हुए यहाँ पर रूफ हमारे सा जूट चुके है रूफ 22 मामरों की जानकारी निकलकर हमारे पास पहुंच रही ह है और किस हस्पताल से भी 22 की जानकारी मिली है अभी तक तो अफिशली इसकी तदिक नहीं हो पाई है मगर एक तो एक फिगर 14 दिखा रहा है दूसरा 22 दिखा रहा है जो शेर कश्मी मेडिकल इंस्टूट की लैब से आये हैं और मैं आपको बताओं कि आज यहां से दो डेस जिए गया था हॉस्पितल में उसकी डेथ हुई है और फिर जब उसके स्वेंपर्स ले गए तो वो बास्टूए हैं और एक बारामला की खातून है 80 साला खातून है लास्ट अपते जो लास्ट वीग जो बारामला में एक शेक्स की डेथ हुई है यह उसकी मदर इनलाओं बताई जा रही है और ये भी कोई पास्ट जो आई थी तो बराबर मैं आपको बताऊं सवर्व कि बराबर जो तैदाद है वो बढ़ रही है अभी ऑफिशली तो अभी नहीं आ रहे हैं कि पांच साड़े पांच के बाद ही हर एक अस्पताल से ऑफिशली जो स्टेट्मेंट आते हैं और आए रोज हम देखते हैं कि आप सेंग्डू में जो है वो फिगर से वो सामने आ रहे हैं चलिए रूफ शुक्रिया आपका कश्मिर्खार्टी से मैसा जुड़ने के लिए और जानकारी देने के लिए कश्मिर्खार्टी से जिस तरीके से अभी पूश्टी नह तमाम इलाकों से मामने सामने निकल कर आए हैं